देखे आज कल बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं 200 में और 2000 वाली चेकिंग होती हैं उनमें difference क्या होता है देखे 200 वाली जो आप री चेकिंग भरते हो और 1000 वाली जो चेकिंग भरते हो दोनों की सेम चेकिंग होती है दुबारा से एक teacher, नए teacher होते हैं जो उस paper को check करते हैं दुबारा से number दिये जाते हैं previous number को consider नहीं किया जाता कुछ नए number दिये जाएंगे जो उनको ठीक लगेंगे उनको question ठीक लगेगा तो उस पे number देंगे आपको बस thousand में आपके पास यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि आपके पास एक photocopy आएगी अलग से वो आप अपनी exam branch वालों से पता कर सकते हैं कि उनके पास जब checking क्या होगी पुरानी checking और जो नई checking होगी दोनों checking उसमें होगी after दोनों checking आपके पास वो photocopy आपके पास आजाएगी वो आप लेने जाओगे तो आपको मिलेगी other than आपके कहीं घर नहीं आएगी है यह वो information है जो मैं आपको देख रहा हूं दे रहा हूं जो आप अपने result जब देखते हैं उसके नीचे ही mention होती है ठीक है और यहीं पर लिखा होता है कि आप कब तक revaluation भर सकते हो ठीक है एक RTI होती है वो engineering में होती है आप RTI भरते हो तो RTI के लिए क्या होता है वहाँ पर आप जाते हो आपको paper दिखाया जाता है सिरफ ठीक है यह thousand में आप यह लगा सकते हो 800 रपे की तो आपको copy दी जाएगी photo set करके जो आपका paper होगा जिससे आप यह check कर सकते हो कि आप कहां mistakes करते हो यह copy इसलिए दी जाती है आप देखिए कहां आप गलतियां करते हो ठीक है जिसको आप आगे correct कर सकते हो Thank you